नमस्कार, मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर sachin sikka. हम बात करने वाले हैं कर्क राशि की। कर्क राशि यानी कि राशि चक्र की चौथी राशि, और कर्क राशि के स्वामी होते हैं चंद्रमा। जो आसमान में आप जिनको चंदा मामा बोलते हैं ना, वही आपकी राशि के देवता हैं। और सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना विशेष रूप से की जाती है। तो भगवान शिव के मस्तक पर, उनकी जटाओं में भी चंद्रमा विराजित हैं, आप देखिए। और उसके साथ में गंगा बह रही है भगवान शंकर की जटाओं से। चंद्रमा जो है वो जल भी है, तो चंद्रमा क्या है, ठंडा है। रात में ठंडक हो जाती है ना, तो चंद्रमा जीवन में सुकून देता है। आपकी जिंदगी में भी सुकून भरे पल आने वाले हैं एक अगस्त से लेकर सात अगस्त के बीच में, क्योंकि श्री लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो रहा है आपकी गोचर कुंडली में। जीवन की अनेक खुशियों को ये लक्ष्मी नारायण योग लेकर आएगा। लक्ष्मी यानी कि माँ लक्ष्मी, धन दौलत की देवी माँ लक्ष्मी, नारायण यानी भगवान विष्णु, इस दुनिया को चलाने वाले भगवान विष्णु। आपकी कुंडली में यह योग द्वितीय भाव में बन रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं। यह भाव किस चीज का है? यह भाव धन का है, वाणी का है, पैसे का है, रिश्तों का है। तो धन भाव में माँ लक्ष्मी का स्वयं आ जाना भगवान विष्णु के साथ ये संकेत दे रहा है कि आपके जीवन में पैसों की अब कोई कमी नहीं होगी। नौकरी व्यापार से अच्छी अर्निंग होगी, नौकरी व्यापार में तकलीफें दूर होंगी, नौकरी व्यापार की शुरुआत हो जाएगी, ज्ञान भी बढ़ेगा। तो आपका जीवन जो है आरामदायक हो जाएगा। आपकी वाणी जो है वो इतनी मीठी होगी कि हर आदमी आपसे जुड़ना पसंद करेगा। पैसा कमाने के लिए की गई मेहनत अब बेकार नहीं जाएगी, रंग लेकर आएगी। शानदार जीवन शैली, एक अच्छी जीवन शैली जिसमें हमें सुख मिलेगा, शरीर का सुख, मन का सुख, तन का सुख, परिवार का सुख। और ये जो दुनिया में चीजें हैं ना, टीवी, फ्रिज, गाड़ी, बंगला, ऐशो आराम, इन सब का भी सुख मिलेगा, क्योंकि ये सारी चीजें पैसे से खरीदी जा सकती है और पैसों की आपके पास कमी होगी नहीं।
शानदार जीवन शैली, नौकर चाकर, ठाट बाट, ये सब आपके जीवन में आने वाला है। जो भी कुछ हो वो सब आप ले सकते हैं, जो भी कुछ पैसे से खरीदा जा सकता है वो आप खरीद लेंगे और हमेशा सुख पाते रहेंगे। आपके दोस्त आपके साथ होंगे, आपकी दौलत रोज बढ़ेगी, व्यापार बढ़ेगा। कुंवारे हैं तो अमीर ससुराल से रिश्ता जुड़ जाएगा, या हो सकता है कि आपके ससुराल वाले अमीर हो जाएं अचानक से और आपको भी उसका फायदा मिले। इश्क की लहरें भी आएंगी, यानी जीवन में इश्क भी आएगा, प्यार भी आएगा। वो पति पत्नी के बीच का प्यार हो, वो एक पुरुष एक महिला के बीच का प्यार हो, वो प्यार भी आएगा, प्रेम संबंध भी मजबूत होंगे। बुध भी अपना कमाल दिखाएंगे। द्वितीय भाव में बैठकर आप दूसरों पर भरोसा नहीं करेंगे, आप दूसरों से मदद नहीं मांगेंगे। अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए आपके पास दिमाग भी होगा और शारीरिक बल भी होगा। बल्कि मैं यही कहूंगा कि आप शरीर कम दिमाग ज्यादा लगाएंगे, चतुर और चालाक होंगे, बुद्धिमानी से पैसा कमाएंगे और खर्चेंगे भी। आप दिमाग का खूब बढ़िया इस्तेमाल करते हुए नौकरी, व्यापार, शिक्षा हर जगह पर सफलता पाएंगे। जुबानी तौर पर आप बहुत तेज होंगे, आपकी जुबान पे हर प्रश्न का उत्तर होगा। नौकरी व्यापार में आप बहुत बढ़िया करेंगे। फिर मैं कह रहा हूँ, शरीर की बजाय दिमाग लगाने पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे। बुद्धिमान और आत्मनिर्भर होंगे, खूब पैसा बनाने वाले हैं, शत्रुओं का नाश अपने दिमाग से रणनीति बनाकर करेंगे। आपकी बातचीत बहुत ही बढ़िया होगी। बातचीत का प्रयोग आप पेशेवर जिंदगी में करेंगे। पेशेवर जिंदगी क्या है? अपनी नौकरी, अपने व्यापार में। जुआ सट्टे से थोड़ा सा दूर रहिएगा, इसमें हानि हो सकती है। आपका मन अब जो है ना वो जीवन के हर मजे को लेगा। अब आनंद में आप डूबने वाले हैं। आप अमीर होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। आप बढ़िया जीवन जिएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। शुक्र आपकी गोचर कुंडली में चौथे घर के स्वामी हैं, तो लक्ष्मी नारायण योग आपके घर में सुख, आराम, सुविधा और जीवन को जीने का मंत्र लेकर आएगा। बढ़िया शानदार होगा। स्त्रियों को भी बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। वो भी अब समाज में अपनी प्रतिष्ठा कायम करने में कोई कमी नहीं छोड़ेंगी। घर में वाहन आ सकता है, बाकी अन्य सुख आ सकते हैं, नया घर बन सकता है, छोटी बड़ी चीजें आ सकती हैं। पत्नी अपने हुनर का प्रयोग और अपने अनुभव का प्रयोग करके घर की आमदनी में सहयोग करेंगी। शुक्र आपको अमीर बना रहा है। आपके परिवार में अब एक से ज्यादा कमाने वाले लोग आने वाले हैं।
शुक्र लाभ और प्रॉफिट भाव के स्वामी हैं तो नौकरी और व्यापार में भी शीघ्रता से आप पैसा कमाएंगे। नौकरी नहीं है तो लग जाएगी। आपकी शादी किसी अच्छे कुल में हो जाएगी। आपके दोस्त यार बहुत अच्छे होंगे, दोस्त यारों की मदद से कई चीज़ें हो जाएंगी। नौकरी में कच्चे थे तो पक्के हो जाएंगे। खुले विचारों के होंगे। विदेश से बहुत अच्छे संबंध बन रहे हैं। बढ़िया दोस्त, बढ़िया यारी दोस्ती, खान पान अच्छा, बढ़िया वक्त है पैसा कमाने का, बढ़िया वक्त है नाम कमाने का, अपना सपना पूरा करने का। श्री लक्ष्मी नारायण योग बनते ही आप खुशहाल जीवन जिएंगे। बुध बारहवें और तृतीय भाव के स्वामी हैं तो अपने गुरु, गुरु कौन है? सबसे बड़ा गुरु है माता पिता, उसके बाद गुरु है आपका शिक्षक, उसके बाद है आपके धर्म गुरु। इनकी सेवा, इनका आशीर्वाद आपके हर कष्ट को मिटाता हुआ चला जाएगा और आप गुरु की सेवा और उनके आशीर्वाद से कोई कष्ट नहीं पाएंगे। छोटे छोटे काम बढ़िया तरीके से आप करेंगे, विदेश जाने के रास्ते खुलेंगे, आपकी बोलने की शानदार क्षमता होगी, मुस्कुराते मुस्कुराते आप सामने वाले का दिल जीत लेंगे। आप अपनी योजनाएं शीघ्र परिवर्तित करेंगे प्रॉफिट कमाने के लिए। बढ़िया लोगों से बातचीत होगी, तर्क वितर्क होगा। गुरु की पंचम दृष्टि दोनों बुध और शुक्र पर होगी। गुरु की पवित्र दृष्टि जो है बुध और शुक्र पर होगी, तो जितने परिणाम मैंने आपको बताया इन परिणामों में सौ गुना तेजी आ जाएगी, क्योंकि क्योंकि गुरु की दृष्टि शुभ होती है और श्री लक्ष्मी नारायण योग और तेजी से आपको धन दौलत और सुख देने लगेगा। शनि की दृष्टि भी मित्र ग्रहों पर होगी तो मालामाल कर देगी। तो कुल मिलाकर अगर आप कर्क राशि के हैं तो यकीन मानिए ये सात दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि इन सात दिनों में वो सात बातें हो जाएंगी जिसका फल सारी जिंदगी आप प्राप्त करते रहेंगे। आपको मेरी बात अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए। अगर मेरी बात में आपको दम नहीं लगता है तो हम और कोशिश करेंगे आपके लिए बढ़िया वीडियो बनाने की और आपको अच्छा समझाने की। देखिए, अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो फलों में कमी भी आएगी, इस बात को भी ध्यान रखें। ये जो जानकारी दी हमने, एक जनरल जानकारी दी, ये किसी व्यक्ति विशेष के लिए जानकारी नहीं है। ये जनरल है, हजारों लाखों लोगों में से कुछ लोग को बहुत लाभ होगा, कुछ को थोड़ा कम होगा, कुछ को बहुत कम होगा, कुछ को जीरो लाभ होगा, लेकिन जिनके सितारे मजबूत होंगे उनको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा, इस बात की मेरी गारंटी है। तो अपने सितारे मजबूत करवाइए और अपनी कुंडली के अनुसार उपाय करिए, जीवन में खुशहाली आ जाएगी। गुरु को अच्छा रखने के लिए गुरु, गुरु कौन है? पिता है। गुरु कौन है? गुरु धर्म है। गुरु कौन है? गुरु शिक्षक है, उनकी सेवा करें। शुक्र को अच्छा रखने के लिए अपनी अगर शादी हो गई है तो पत्नी की आदर सत्कार करें, उनसे बुरे शब्द ना बोलें, प्यार करें उनसे, प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे से प्यार करें, जीवन साथी के प्रति सम्मान रखें, चरित्र को अच्छा रखें। और बुध कौन है? आपके घर में आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी बुआ, उनका आदर सम्मान करें। भगवान गणेश को मीठे मीठे मोदक चढ़ाएं या बेसन के लड्डू चढ़ाएं। इतना कर लीजिए, आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। लेकिन जन्म कुंडली की जांच फिर भी आपको करानी जरूरी है। नमस्कार।